नमस्कार आदाब, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। कृषि बिलों पर सरकार और किसानों के बीच आज की बातचीत भी बेनतीजा, किसान प्रदर्शन रहेगा जारी। जमीन हमारी मां है और ये लड़ाई उसी के लिए है, कहना है महाराष्ट्र से आई एक महिला किसान का। तीसरी खबर कर्नाटक से, शिवमोगा जिले में पत्थर की खदान में ब्लास्ट, आठ की मौत। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 14,545 नए मामले, एक मरीजों की मौत। कृषि बिलों पर सरकार और किसानों के बीच आज की बातचीत बेनतीजा रही। किसान नेता शिव कुमार कक्का ने प्रेस से हुई अपनी बातचीत में कहा कि मीटिंग में किसान संगठनों ने कृषि बिलों को वापस लेने की अपनी मांग को सरकार के सामने दोहराया। वहीं सरकार ने किसान संगठनों को सरकार के प्रस्ताव पर गौर करने के लिए कहा। उसके बाद सरकार के मंत्री मीटिंग छोड़कर चले गए। आपको बता दें कि ये सरकार और किसानों के बीच ग्यारहवें दौर की मीटिंग थी। इससे पहले सरकार ने किसानों के सामने यह प्रस्ताव रखा कि सरकार बिलों को अगले डेढ़ साल के लिए स्थगित कर देगी और एक कमेटी बनाएगी जो इन तीन कानूनों और एमएसपी पर विचार विमर्श कर भविष्य तय करेगी। हालाँकि किसान संगठनों ने इस मांग को मानने से इनकार कर दिया है। किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के सतनाम सिंह पंघर ने कहा कि मंत्रियों ने उन्हें साढ़े तीन घंटे का इंतजार करवाया, ये किसानों का अपमान है। उसके बाद सरकार ने यह कहकर मीटिंग खत्म कर दी कि किसानों को सरकार का प्रस्ताव मान लेना चाहिए, हमारा प्रदर्शन जारी रहेगा। हमारी दूसरी खबर नब्बे वर्ष की आदिवासी महिला किसान झीला बाई की है, जो महाराष्ट्र से शाहजहांपुर बॉर्डर आंदोलन में हिस्सा लेने 15 जनवरी को आई थी। न्यूज़ क्लिक ने इनसे खास बातचीत की और जानना चाहा कि आखिर क्यों उन्होंने इस उम्र में इतना लंबा सफर तय किया। आइए देखते हैं।
ना तो मोदी सरकार का हमने कह दी कह दी।
जिलाबाई कह रही है कि मोदी सरकार को हम ये बताना चाहेंगे कि हम ज़मीन हमारी माँ है और उसके लिए हम लड़ रहे हैं। हम भूख से तड़प रहे हैं, हमारे यहाँ रोजगार नहीं है, बेरोजगारी है, हम लोग कहाँ कहाँ जाके रोजगार ढूंढ रहे हैं और सरकार हमको लूट रही है। तो हम उसको यही कहना चाहेंगे कि तू हमको हमारा हक दे, वरना हम अपना हक छीनना जानते हैं। मेरे पैरों में छाले पड़ गए, तब तक मैं चली, पैदल चली, अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए चली और आगे भी ऐसे ही चलूँगी जब तक मुझे मेरा हक नहीं मिलेगा।
हम आदिवासी लोग है।
महाराष्ट्र के सातपुड़ा इलाके में जो नंदुरबार ज़िला है, तो उस ज़िले में अक्कलकुआ एक बहुत ही रिमोट ब्लॉक है, जो बेरोज़गारी के लिए, माइग्रेशन के लिए, माल न्यूट्रिशन के लिए जाना जाता है। उस ज़िले के बहुत ही रिमोट गांव है एक भराड़ी पादर, वहाँ से ये झीलाबाई नब्बे साल की ये औरत है जो यहाँ इस आंदोलन में ये सोचकर आई है कि जिस तरह से मोदी सरकार ने हमारे खिलाफ खेती किसान करने वाले किसान जो लोग हैं, खेती करने वाले जो है उनके खिलाफ जो कायदा बनाया है तो उसको विरोध करने के लिए हम आए हैं।
ये का अमो पागे पागे बिचारे आनो ते हमने हमने पुखाई अमा जेमो मागिले पे अमो जहाँ
हमको शर्म आती है यहाँ पे आते हुए कि हमारे लिए हमारी शासन किस तरह से सोचती है, हमारे हित के बारे में ना सोचते हुए वो गिने चुने लोगों के हित के बारे में सोच रही है।
ताकत है। अमो अक्कलकुवा तालुका और नंदुरबार जिला है अमो सातपुड़ा पहाड़ू सब
और हम लोग यहाँ बम्बई तक भी हम लोग पैदल चल के गए। हमारी हक के लिए लड़ाई हम लोग इतने सालों से लड़ रहे हैं और फिर भी हम हारेंगे नहीं। जितना भी सरकार हमको तकलीफ़ देगी या देना चाहेगी, हम उसका डटकर जवाब देंगे। और हम यहाँ दस दिन रहने वाले हैं और अपनी हक की बात मोदी सरकार तक पहुँचाने वाले हैं, ऐसा जिलाबाई ने कहा। ये जो टेंट है, पिछले पंद्रह तारीख से हम इस टेंट में रह रहे हैं। यहाँ बिछाने के लिए, सर्द से बचने के लिए, ओढ़ने के लिए कुछ कपड़े हैं, खाने के लिए भी भरपूर व्यवस्था है। चाहे जो भी हो, हम लोग यहाँ खुश हैं क्योंकि हम अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, तो हमें ऐसी कोई तकलीफ़ नहीं है यहाँ। सर्दी हो या ठंड हो या बाकी कोई भी ये हो, हम हंसते हंसते यहाँ पे रह रहे हैं और हमको पता है अपने हक की लड़ाई है, तो अपने हक के लिए कुछ ना कुछ तो सहन करना ही पड़ता है। तो जब तक भी हमको यहाँ रहना पड़े और लड़ना पड़े तो हम पूरे तैयार हैं आगे तक की ये लड़ाई लड़ने के लिए। ठंड ज़रूर है, सर्दी ज़रूर है, बहुत ठंड हवा भी चलती है, लेकिन हमें कोई तकलीफ़ नहीं है क्योंकि हम ओढ़ ओढ़ते हैं और हमारे गांव में भी ऐसी ही ठंड रहती है तो हमको पता है और हम तो नंगे पैर चले हैं तो पैरों में छाले पड़ने तक, तो इस ठंड का मतलब तकलीफ़ का तो कोई मतलब मतलब ही नहीं है। हम खुश हैं और हम लड़ाई लड़ रहे हैं।
हमारी अगली खबर दक्षिण भारत से है, जहां कर्नाटक के शिवमोगा जिले में कल देर रात ट्रक में भरकर ले जाए जा रहे विस्फोटक विस्फोटक में धमाका हो गया। इस घटना में आठ मजदूरों की मौत हो गई है। माना जा रहा है कि ये विस्फोटक खनन के लिए ले जाया जा रहा था। धमाका पत्थर तोड़ने की जगह पर हुआ था, जिससे न केवल शिवमोगा बल्कि आसपास के जिलों चिकमगलुरु और दावनगेरे में भी इसका असर देखा गया। ये धमाका इतना बड़ा था कि आसपास के घरों और दफ्तरों के शीशे और खिड़कियां टूट गई और सड़कों पर भी दरारें देखी गई। बताया जा रहा है कि मरने वालों की संख्या में और इजाफा हो सकता है। घटना के तुरंत बाद पुलिस अधिकारियों की एक टीम ने घटनास्थल का दौरा किया और इस मामले की जांच अभी भी जारी है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार 22 जनवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 14,545 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज एक मरीजों की मौत हुई है। हालाँकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 18,002 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 3,620 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या घटकर एक करोड़ छः लाख पच्चीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस हो गई है, जिनमें से एक लाख तिरपन हज़ार बत्तीस मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में अब रिकवरी रेट बढ़कर छियानवे दशमलव सात आठ फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से एक करोड़ दो लाख तिरासी हज़ार सात सौ आठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव सात सात फीसदी यानी एक लाख छियासी हज़ार छः सौ अट्ठासी रह गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक दस लाख तिरालीस हज़ार पाँच सौ चौंतीस लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है, जिनमें से जिनमें से पिछले 24 घंटों में दो लाख सैंतीस हज़ार पचास लोगों को वैक्सीन दी गई है। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें, साथ ही यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।